हे गाईस, वेलकम टू माई निव वीडियो, आज का इस वीडियो में हर्दिक पांड्या का इस फोटो का आउटलाइन स्टेप बाई स्टेप ड्राव करके आपको दिखाऊंगा, सो आप भी किसी का फेस का आउटलाइन इजिली ड्राव कर पाऊगे, अगर आप इस वीडियो आप फोलो कर सकते हैं, आप देख सकते हैं कि इस फोटो में बहुत सारा बोटिकाल और होराइजन्टल लाइन है, सेम वही लाइन को हम पेपर के उपर ड्राव करेंगे, और आपको जो छोटा-छोटा बॉक्स दीख रहा है, उसका चारो साइड हम फोर सेंटीमेटर लेके पेपर के उपर ड्राव करेंगे, सो चालिए ग्रेट को स्टाइट करते हैं, मैं अभी पेपर का चारो साइड एक-एक लाइन ड्राव करूँगा, उसके उपर फोर सेंटीमेटर ग्याप रखे एक-एक पॉइन दूँगा, उसको जोइन करके कॉम्पलेट ग्रीट को मेरा ग्रेट कॉम्पलीट हो चुका है, अभी मैं आउटलाइन को इसके उपर ड्राव करूँगा, मैं तो अभी कुछ नहीं कर रहा हूँ, यह बास आउटलाइन का जो अबराल स्ट्रक्चर है उसको बना रहा हूँ, उसके बाद आए नोज, लिप्स यार हैर को भी बनाऊंगा, मैं आपको मेरा जो प्रिव्योस वीडियो था, उसमें भी बताया था कि मैं पहले जो आउटलाइन का अबराल स्ट्रक्चर है उसको बना था हूँ, उसके बाद आई, नोज या लिप्स उसको ही बना था हूँ, सो हैर्स को मैं आ अभी शाठ को कर रहा हूँ, आप जो भी मन कर रहा है उसको ही उसको ही उतारना है, अभी आप वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखिए, मैं आई को किस तरह का बनाता हूँ, ओ देखिए मेरा आई जो है थान नॉमबर बॉक्स में है, आपको काउंट करना है कि आपका कौन सा पाट कौन सा बॉक्स में है, और थोड़ा अपजर्बेशन का पावार लगा कि आपको ड्रो करना है, और दूसरा आई भी मेरा थान नॉमबर बॉक्स में थोड़ा उपर है, आप देख सकते हैं, मैं वीडियो में थोड़ा फास्ट करके अपलोड किया, क्यूंकि बहुत लंबा हो जाएगा और आप भी बोर हो जाएगे, आउटलाइन को लेखकर मेरा चैनल पर और भी बहुत सारा वीडियो है, अगर आपको इस वीडियो में कुछ दिक्कत हो रहा है, तो आप वही वीडियो को भी देख लेजे, आप आप आउटलाइन से क्लियर हो जाएगे, नहीं तो आप इस वीडियो को भी दोबारा देख लेजिए, मैं अभी नोज का जो पोजिशन है, वो मेरा थान नमबर बॉक्स में है, आप देख सकते हैं, मैं अभी लिप्स और ब्योड को भी अच्छा तरीका से बनाऊंगा, आप देखिए इस वीडियो को, हर्दिक पंडि जो फोटो है, उसका लिंक मेरा डेस्क्रिप्शन पर है, आप डाउनलोड कीजिए, और उसको भी एक बार जरूर ट्राइ कीजिए, और मुझे इंस्टाग्राम पर उसका पिक सेंड कीजिए, मैं आपको जरूर रिप्लाइ दूंगा, ये मेरा पार्ट वान वीडियो है, औ और मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको उसका सेडिंग करके स्टेब बाए स्टेब बताऊंगा, आप भी मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि मैं उसको ग्राफ हैट पेंसिल से करूंगा, या कलर पेंसिल से, आउटलाइन टोटल कॉम्पलीट हो जाने के बाद आपको जो ग कि आपको कौन सा पेपर यूज करना है, आप देख सकते हैं कि हमारा जो आउटलाइन है, वो कम्पलीट हो चुका है, और आप भी मुझे जरूर कमेंट करके बताइए कि मैं कलर पेंसिल से करूं या ग्र्याफेट से, और एक रिक्वेस्ट है, आप मेरा इस वीडियो को प् कर सकते हैं, उसका लिंक मेरा डेस्क्रिप्शन पर है, आप जरूर चेक किजिए, थांक्यू सो मुझ फर वाचिंग, बाई!